तो दोस्तों क्या हाल है आप सभी के सदोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसी जोब प्रुफाइल के बारे में जो कि आपको कंप्लीटली पार्ट टाइम देखने को मिलने वाली है यानि कि आप इसमें चाहो पार्ट टाइम भी जॉब कर सकते हो फु स्टार नॉलेज कंपनी जो है वो क्या कंपनी है एंड किस तरह से वो वर्क करती है तो उसके बारे में हम आपको बताएं तो आप लोग देख सकते हो सबसे पहले कि हम इनकी ओफिशल वेबसाइट जो की है स्टार knowledge.com पे आ चुकी है एंड यहां पे about us में यहां पे इन्होंने clearly बताया कि स्टार knowledge जो है basically एक technology consulting company है जो की यहां पे Indian company है and basically यह माईसूर की company है and करनाटिका में यह है basically then यहां पे बहुत सारे जो भी आपके बोल सकते हो कि आपकी job opportunities बहुत सारी निकल कर रही है but हम जिस profile के बारे में आपके साथ बात करने वाले हैं दोस्तों वह आपकी एक completely part-time profile है जैसे कि आप लोग देख सकते हो यहां पे complete कितनी जादा profiles है जिसके लिए यह लोग hiring कर रहे है के लिए यहां पे hiring हो रही है and हम लोग आपके साथ जिस profile के बार में आज इस वीडियो में बात करेंगे उस profile का नाम है business operations trainee यानि कि यहां पे आपको clearly mention किया हुआ है इन लोगों ने यहां पे आप देख सकते हो कि business operations trainee पार्ट टाइम bracket में दिया हुआ है and इसका location ऐसे तो माइसोर रहने वाला है but आपका यह पार्ट टाइम profile में अगर आप यहां पे work करते हो जिसका WhatsApp ग्रूप भी है जिसका link हमने आपको description में दिया है जहां पे हम आपको daily job updates पाना चाहते हो free of cost तो अगर आप वो job updates पाना चाहते हो free of cost तो हमारे WhatsApp ग्रूप को भी join कर लेना description में link मिल जाएगा तो दोस्तों चलते हैं अभी video को शुरू करते हैं तो दोस्तों आज की जो job update की जो आपकी designation रहने वाली है जो मैंने आपको बताया वो रही की business operations trainee part time होने वाली है complete profile तो आप इसे full time भी कर सकते हो and अगर आप इसे work from home चाहते हो तो work from home का भी option है plus office का भी option रहेगा बात करें यहाँ पर कि यह आपका non IT department के अंदर आने वाला है and आपको यहाँ पर experience level के बार में इन्होंने बताया कि अगर आपको 0 तक मतलब अगर आप 0 से 5 साल तक का experience रखते हो तो आप apply कर सकते हो यहाँ पर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है यानि कि completely freshers यहाँ पर apply कर सकते हैं कोई भी परिशानी वाली बात नहीं है दूसरा दोस्तों इन्होंने यहाँ पर clearly बताया कोन लोग यहाँ पर apply कर सकता है तो इन्होंने clearly बताया यहाँ पर non-tech यानि कि under graduates होगे graduates होगे post graduates होगे यानि अगर आपने सिरफ 12th पास किया है और कोई भी जोग experience नहीं है यहाँ फिर डिपलोमा पास किया है और experience नहीं रखते तो आप apply कर सकते हो कोई भी दिखकर धने वाली बात नहीं है दूसरा दोस्तों यहाँ पर इन्होंने बताया position type यहाँ पर आप देख सकते हो part-time क्या भी दिया है work from home का भी दिया and office का भी दिया then joining इन्होंने clearly बताया immediate होने वाली है जैसे यह आप apply करते हो आपको within one week ही आपका selection हो जाएगा then आप job posted देख सकते हो कि 27 to 2023 को यह आई है जाने कि 27 feb को दो दिन पहले ही यह अभी vacances release की गई है इनकी official website के अंदर बात करते है job description में कि आपको किस तरीके से यहाँ पर work करना र sales की profile नहीं है तो यह बहुत बढ़िया बात है दूसरा आपको सिरफ यह लोग यहाँ पर task provide करते हैं जिस task को आपको यहाँ पर complete करना होता है अब वो task जो है वो different different रहेंगे आपके लिए यानि कि आपको जो company के अंदर company के अंदर हर एक departments के आपको different works को यहाँ पर दिया जा बताया कि आपको knowledge होना चाहिए थोड़ सा operations का कि किस वी के से आपको records को यहाँ पर update करना होता है और उनको आपको save करके रखना होता है for later use के लिए then दोस्तों आपको इन्होंने बताया कि आप इस role के अंदर आपको attention to detail जो है वो अच्छा होना चाहिए and आप problems को identify कर सकते हो यह आपके अंदर ability होनी चाहिए then roles and responsibilities के बारे में इन्होंने clearly बताया हुआ है यहाँ पे कि आपका command जो है वो अच्छा होना चाहिए English के उपर आपका written and verbal then incoming जो calls है customers की उनको भी handle कर पाऊ easily दूसरा दोस्तों दूसरा इन्होंने यहाँ पे clearly बताया हुआ है कि यह लोग preferably candidates दूसरा इन्होंने तीन से चार गंडे अपने accordingly आप work कर सकते हो कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है दूसरा इन्होंने बताया है candidates जिनको दो से चार मन्त का experience है उनको profit किया जाएगा बट freshers भी यहाँ पे apply कर सकते हैं उनकी भी कोई problem की बात नहीं है दूसरा skills में आपके जो भी resume में जिसके थूँ आप यहाँ पे apply करोगे उसमें अगर आप selection चाहते हो तो आपको यह skills जो है वो अपने resume में added करके आप mention ज़रूर करनी है analytical and problem solving skills because उसके basis पे आपको यहाँ पे जो cv है वो automated system के थूँ यहाँ पे shortlist किया जाता है दूसरा दोस्तो qualification and education requirements मैंने आपको already clear कर दी हैं कि 12th pass, diploma, सभी candidates यहाँ पे आप सकते हैं कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है दूसरा must have skills इन्होंने बताया हुए जो आपके पास होनी चाहिए computer skills आपको आनी चाहिए दूसरा strong written and oral communication skill आपकी English में अच्छे होनी चाहिए दूसरा attention to detail आपका होना चाहिए and interested in reading आपका होना चाहिए कि अनिकि जब आप apply करोगे आपका resume आपको add it करना है and यह सारी की सारी skills आपको mention करनी है आपके CV के अंदर है ताकि आपका जो CV है वो shortlist हो जाए दूसरा additional notes में इन्होंने बताया कि आप यहां पे quick learner होने चाहिए जो कि अच्छे सा सीख पाऊ चीजों को then आप pressure यानि कि perform under pressure भी कर पाऊ and आप यहां पे multitasking भी कर पाऊ ताकि आप यहां पे अगर selection चाहते हो तो आप इन चीजों को अगर यहां पे incorporate करोगे खुद के अंदर यहां फिर maintain करोगे skills को अपने resume में तो आपका selection होने से कोई नहीं रोक सकता है इस चीज़ की मैं आप अपनी दे रहा हूँ आपको यहां पे आपका email mention करने है then email mention करने के बाद आपको comments को leave कर देना है then आपको आपका phone number mention करने है phone number mention करने के बाद आपको आपका address डालना है then आपको आपका name mention करने है name में जैसे ही आप mention करोगे आपको आपका CV upload करने है के बाद आपको यहां पर संविट का ओप्शन दिखेगा संविट पर आपको क्लिक कर देना है एड आपका हो जाएगा हो जाएगा सो दोस्तों फ़र्म संविट करने के बाद आपका जो फॉर्म है वो complete हो जाएगा आपको एक confirmation का mail भी आएगा आपकी email ID पर एक one week आपको बस एक one week तक का wait करना है because यह immediate यहाँ पर joining आपकी हो जाहिए आपको बस one week तक का यहाँ पर wait करना है इनके response के लिए जैसी आपको इनका response मिलता है and बाकी का जो भी process रहेगा further selection का HR वो आपको HR जो है वो आगे further बता देंगे and दोस्तों यहाँ पर आपने एक चीज़ नोटिस की होगे कि मैंने salary की बात नहीं किया because इन्होंने यहाँ पर salary आपको mention नहीं किया तो as हम आपको हमेशा एक genuine information प्रोवाइड करते है real information तो हम आपको बढ़ा चड़ा कर कुछ नहीं बताएंगे कि salary यहाँ पर आपको 20,000 मिल जाएगा 25,000 मिल जाएगा because यह part-time profile है तो आपका salary किस accordingly रहेगा वो लोगोंने यहाँ पर disclose नहीं किया तो वो अगर आपका shortlist होता है CV तो अभी आपको यह लोग यहाँ पर जब आपको HR contact करेंगे वो लोग आपको disclose करेंगे तो आपको पता लग जाएगा किस accordingly आपको यहाँ पर payment रहता है but I suggest कि अगर आप यहाँ पर free हो कोई jobs करना चाहते हो यहाँ पर job डून रहे हो part-time basis पर तो apply यहाँ पर ज़रूर करना and आपका selection होने के chances बहुत ज़ाद है because यहाँ पर hiring जो है वो immediate हो रही है तो अगर दोस्तों आप interested हो इसमें apply करने के लिए link आपको description में मिल जाएगा वहाँ से आप apply कर देना and अगर हमारे साथ जुड़ना चाहते हो हमारे whatsapp group के अंदर तो वहाँ का link भी आपको description में मैंने provide कर दिया वहाँ से आप जोइन कर सकते हो whatsapp पे भी आज की वीडियो में इतनी सी updates है and हम आप से मिलेंगे आप next वीडियो में कल तब तक के लिए goodbye